Question No. 4 Which of the following pairs of linear equations are consistent or inconsistent? If consistent, obtain the solution graphically. आपको आगे equations दी हुई हैं, इन में से पूछता हैं कि कौन से pair जो हैं आपके consistent हैं और कौन से inconsistent हैं? और जो consistent है फिर उन्हें आपको graphically solve करके उनका solution निकालना हैं. चलिए शुरू करते हैं. First equation है आपकी x plus y, 2x plus 2y is equal to 10. अब इसमें condition लगानी है वो ही आपकी a1, a2 वाली. सबसे पहले तो इसे standard form में लिख लेते हैं. minus 5 is equal to 0. x plus y minus 5 is equal to 0 लिख लिया मैंने. यहाँ 2x plus 2y minus 10 is equal to 0 हो गया. अब मैं देखता हूं इसका a1, a2. यह मेरी first equation है. तो यह सारे a1, a2, a3, a1, b1, c1 हो गया. यह second equation है. तो इसमें से a2, b2 और c2 निकलेंगे. तो a1 और a2 क्या हो जायागा यहाँ पर? इसका coefficient 1 है. और इसका coefficient है आपका 2. तो 1 upon 2 हो गया. तो b1, b2. इसमें b1, यह आपका 1 हो जायागा y का coefficient. यहाँ y का coefficient आपका 2. तो यह 1 upon 2 हो गया. यहाँ पर c1 by c2 लेंगे. तो c1 है इसमें आपका minus 5. और c2 है minus 10. solve होके, यह भी आपका 1 upon 10 हो. तो तीन हो आपस में बराबर हो गया. जब ऐसा होता है. जब इस तरह से होता है. a1 upon a2 is equal to b1 upon b2. और c1 upon c2. तो यह आपका infinite solutions होता है. यानि कि बहुत सारे solutions होता है. और जिस equation का solution होता है, वो आपका consistent होता है. तो सबसे पहले तो यही पता चल गया है, कि यह आपकी equations दोनों consistent है. अब consistent है, तो आपको इनका graph बनाना है, solve करना है. तो पहले first equation से देखिए, values निकालता है, graph के लिए आपको values चाहिए होती है. तो equation है, आपकी x प्लस y is equal to 5. यहां से मैं किसी एक variable को अकेला कर लेता हूँ. सपोज मैं x को अलग ले लेता हूँ, तो यह हो गया 5 minus y. अब बारी-बारी से मैं y में कोई value रखता हूँ, और मेरा x आ जाएगा. इस equation के लिए जो values भरनी है, उनका मैं box यहां पर बना लेता हूँ. जो x y आएंगे, वो इसमें भरने हैं. तो अगर मैं y की जिगे पर यहां पर पहले 1 ले लेता हूँ, इस equation में, तो x कितना आ जाएगा? 5 minus 1, यानि कि 4. तो y 1 लेने से, मेरा x 4 आ गया. आप कुछ और लेता हूँ, अपकी बार मैं ले लेता हूँ, आपका 2, तो y की जिगे मैं 2 ले लेता हूँ, तो 5 minus y की जिगे 2 भरेंगे, तो यह आपका 3 आ गया. तो 3 आ गया. अच्छा, आप second equation को देखिए. Second equation में, आपको एक चीज दिखाई दे रही होगी, इसमें, कि 2 common आ रहा है, दोनों equation में. तो 2 को common लेके न, इसे छोटी बनाया जा सकता है. Equation 2 है, 2x plus 2y is equal to 10. दोनों तरफ से 2 से इसे divide कर दें, तो यह x plus y is equal to 5 बन जाएगा. आपको इसकी यह values निकालने की ज़रूरत भी नहीं है. इसकी भी आप यह values भरेंगे, यह equation आएगी, यह points आएगे, तो मैं directly लिख लेता हूँ. भरने की बनाने की ज़रूरत ही नहीं आपको, क्योंकि अल्रेडी same ही तो equation है, यह 1, यह 4, यह tool लिया, यह 3 लिया. अब इसका graph बनाते हैं. graph इसका मैं यहीं पर बता दूँँगा आपको, क्योंकि छोटी सी values है. यह आपके x, y, x, x-axis, x-dash, और यह आपका y-dash. इस औरीजिन. पहली equation के लिए, x पर 4 और y पर 1. तो पहले तो equal distance पर आप अपने graph की copy में, उसमें तो already बने हुए होते हैं boxes, तो वहीं पर mark करके आप यह अपने counting से लिख लेते हैं. अगर आप graph copy नहीं भी available होती है, तो scale से centimeter से equal distance बना लेते हैं. उससे भी आपका graph बन जाता है. यह 1, यह 2, यह 3, यह 4, यह 5. इधर minus का 1, minus का 2 and so on. उपर plus का 1, 2, 3, 4. नीचे minus 1, minus 2, minus 3, so on. values भर नहीं है, plus का 4. X का है, और Y यह आपका 1. यानि Y पे इधर से चलें, इधर से चलें, यहां पे. यहां पे आ गए. दूसरी value है आपकी 3, 2. यानि X पे 3, और Y पे यह आपका यहां पे 2. इसका नाम 4, 1, इसका नाम 3, 2. दो points मिल गए. इनको join कर दीजिए. ऐसे. दूसरी equation, 4, 1. तो यह 4, यह 1. तो यह point तो same, यह same equation है, बिल्कुल वहीं पे point आएंगे. तो यहीं पे point आगया हो. 3, 2. यह 3. और यह 2. यह भी same point. तो यह न, यह की line बनी है. और जब इस तरह की होती है, तो इसे coincident बोलते हैं. infinitely many solutions के अंदर आपका coincident होता है. और उस case में, यह A की line होती है, इसी के उपर आपकी दूसरे line आती है. यह आपका first part था. तो यह second part करते हैं. Second में equation है, आपकी x minus y is equal to 8, और 3x minus y is equal to 16. तो पहले तो इनको standard form में कर लेते हैं. अगर आप standard form में ना भी करें ना इनको, तो यह जो c होते हैं आपके, यह बिल्कुल ठीक आते हैं. क्योंकि इधर आएंगे दोनों, तो भी sign इनके same रह जाएंगे. और इधर रहेंगे तो भी, तो उससे कोई फरक नहीं पड़ता. लेकिन अगर standard form में कर लेते हैं, तो और ज़्यादा अच्छा लगता दिखने में. तो 3x-3y-16, यह आपकी equation 2, यह आपकी equation 1. चलिए, a1 upon a2 अगर करते हैं इसका, तो इसका a1 है आपका 1, और यह a2 है आपका 3. b1, b2 करते हैं, तो b1 यानि कि इसका coefficient यह है आपका minus 1, और इसका minus 3. minus है minus cancel, 1 upon 3 आ गया. अगला देखें, c1 upon c2, यह आपका minus 8 है, यह आपका minus 16 है, यह कटे, यह आपका 1 upon 2. तो इसमें आपको दिख रहा होगा, कि a1 upon a2, यह equal है b1, b2 के. लेकिन c1, c2 के equal नहीं है. और जब यह वाली condition होती है, तो यह आपका no solution होता है. यानि कि यह है आपका no solution. और no solution है, तो यह आपका consistent. और consistent है, तो इसमें आपको कुछ नहीं करना आगे, यहीं पर सवाल को छोड़ देना है. क्योंकि question में कहा है कि जो आपके, sorry, यह inconsistent है. no solution मतलब inconsistent. कि question में कहा है कि जो consistent है, उनी के आपको solution दिखाने है. यह second part, इसके बाद है आपका third part. third part में equations है, 2x plus y minus 6, 4x minus 2y minus 4. यह तो already standard forming है, चलिए इनका a1 upon a2 करते हैं, तो यह आया 2, और यहां से a2 है, आपका 4. solve किया, 1 upon 2 आगया. b1 upon b2 करते हैं, इसका coefficient है आपका 1, और इसका coefficient है minus 2. तो यह. तो यह आपका minus 1 upon 2 आगया. तो यह तो यहीं पर पता चल गया कि बराबर नहीं है, तो c वाले को करने की ज़रूरती नहीं है. तो हम यहीं लिख सकते हैं, कि क्योंकि a1 upon a2 not equal to b1 upon b2. तो इस case में क्या होता है? इस case में आपका होता है one solution. यह one solution है, यानि कि यह consistent है. अब consistent है, तो इसका आपको solution निकाल के दिखाना है. अब solution के लिए बनेगा आपका graph. चलिए graph बनाते हैं इसका. सबसे पहले तो equation देखिए. यह 2x plus y minus 6 is equal to 0 है. मैं यहाँ से y को केला कर लेता हूँ. तो यह minus 6 मेरा इधर plus चला जाएगा, और 2x इधर जाके मेरा minus 2x हो जाएगा. तो यहाँ से अब मुझे values x की रखनी और y की automatic आती जाएगी. इस equation में से और इन values का box में यहाँ पर बना लेता हूँ. यह मेरा x, यह मेरा y. अब देखिए, मैं x की जगे पर पहले अगर 1 भरता हूँ. तो मेरा y क्या आएगा? 6 minus 2 into 1. यहनि 6 minus 2, यहनि की 4. तो 1 भरने से मेरा y आया 4. एक value और चाहिए मेरे को. इस बार मैं इसकी जगे पर 2 भर लेता हूँ, x की जगे पर. तो y क्या आएगा? 6 minus 2 into 2. यहनि 6 minus 4. 6 minus 4, अपका 2. तो y है 2 आगया. फर्स्ट equation की values आगे? सेकंड equation की values निकलते हैं. सेकंड equation की values में, आप ध्यान से दिखेंगे, तो सारी equation के अंदर आपको 2 common दिखाए दे रहा है. तो इसको जब पूर equation को 2 से divide कर लें, तो और छोटी हो जाएगी. छोटी हो जाएगी, तो number छोटे आजाएगे, आसान हो जाएगा इसको करना. तो इसे 2 से divide कर लें, दोनों तरफ. तो simple equation मन जाती है, 2x minus, 2x minus y, और minus 2 is equal to 0. अब यहाँ से मैं x की चीज को ले लेता हूँ एक तरफ. अपने left side में. तो यह minus का y दर जाएगे plus हो जाएगा, और यह जो 2 है, यह भी plus हो जाएगा. यानि कि यह होगा 2 plus y. और x अकेला करना है, तो 2 plus y, और नीचे आपका 2. तो यह बन की मेरी equation, जिसमें मुझे बारी-बारी से y भरना है, और मेरा x निकल जाएगा. और यहाँ पर box बनाता हूँ, जिसमें values लिखनी है. यह x, यह y. तो पहले मैं ऐसा number भर लेता हूँ. y की जगे आप ऐसा number सोचके चलिए, जिससे यह 2 से divide हो जाए. उपर ऐसा number बने जो 2 से divide हो जाए. तो ऐसा आपके ध्यान में आएगा, पहले 0 भर लेते हैं. तो 2 प्लस 0 अपॉन 2. उपर तो 2 ही आया, 2 बाई 2 is equal to 1. तो 1 आगी value. दूसरे में आप y की जगे पर 2 भर लीजिए. यानि इस बार y की जगे 2 लेंगे. तो x कितना आएगा? 2 प्लस 2. y की जगे 2. अपॉन में 2. उपर 4 हो गया, 4 by 2 is equal to 2. तो ये value आपके 2 आगी. ये दोनों values मिल गी दोन equation की. अब इसका graph बनाना है. तो इसका graph भी बहुत चोटा सा यह है, simply आएगा. इसे भी मैं आपको यहीं बना के दिखा देता हूँ. ये आपको इस तरह से axes ले लिए. मैं तो roughly कर रहा हूँ, लेकिन जब आप करेंगे तो scale से knob के करेंगे. और अगर graph को भी होगी, तो फिर तो किसी चीज़ की आपको ज़रूरती नहीं पड़ेगी. ये एक्स, ये एक्स डश, ये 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 डश, origin, 1, 2, 3, 4, 5. वन, टो, थ्री, प्लस के, माइनस वन, माइनस टू, माइनस टू, माइनस ट्री एंड सो और. यहाँ पे आपके, y, प्लस के, 1, 2, 3, 4, इसी तरह से, ये माइनस वन, माइनस टू. चलिए, पहली value होगा आपकी 1, 4, यानि एक्स पे तो, 1 और y पे आपका 4, तो इन दोनों के straight देखेंगे, यहाँ पे इसका straight और यहाँ पे इसका straight, तो लगवगे यहाँ आजाएगा, और इसका नाम होगा 1, 4, दूसरी आपका 2, 2, तो यहाँ 2 के सामने, और यह ऐसे 2 के सामने, यह आगया, यह value आगया, आपके 2, 2, एक equation की value putting होगे, आप line join कर दीजिए, इस तरह से, second equation, इस equation का नाम भी स्पे लिख दीजिए आप, equation है, 2x plus y minus 6 is equal to 0, दूसरी values बरते हैं, 1 और 0, यानि x पे 1 और y पे 0, तो यह यह आएगा, यह x पे 1 है, y 0 है, 2, 2, x पे 2, y पे 2, तो यह यह point आगया, same वाला, तो इन दोनों को मिला देना, इस बार आपको, यह मिला दिया, equation बन गई, यह line पे आप नाम लिख दीजिए, इस equation का, 2x minus y minus 2, अब देखिए, एक ही point पे मिल रहा है न, यह, तो इसका one ही solution तो होगा, जब one solution होता है, तो आपका intersecting होता है, अब यह देखिए, solution क्या है इसके, देखिए, x पे क्या है, 2, और y पे क्या है, सामने 2, तो इसके x और y है न, वो 2, 2 आ गए है, यह इसका solution था, जब इसका fourth part देखते है, फोर्थ में दो equation दी हुई है, और सबसे पहले तो हम अपनी condition लगा के देखेंगे, तो a1, a2, यानि कि यहां से 2, यहां से 4, कटके 1 upon 2 आ गया, फिर b1, b2, यानि यहां से minus का 2, यहां से minus का 4, तो यह 1 upon 2 आ गया, थर्ड देखते हैं, c1 upon c2, यह minus का 2, यह minus का 5, minus minus cancel, 2 upon 5, अब क्योंकि यहां पे दिख रहा है, कि a1 upon a2, बराबर है आपका b1 upon b2, लेकिन यह c1, c2 के बराबर नहीं है, और जब ऐसा होता है न, तो आपकी यह third वाली condition, यानि कि no solution होता है, और no solution मतलब inconsistent, और inconsistent का मतलब है, आपको आगे कुछ नहीं करना, इसके answer निकल ही नहीं सकते, तो यहीं पे छोड़ देना है,